हाय फ्रेंड्स, मैं प्रिया और आपका स्वागत है मेरे priya food Channel पे। आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo Lachha chat, जो ज़्यादातर आपको शादी या पार्टी में ही मिलती होगी। टिक्की तो बहुत तरह की होती है, लेकिन ये aloo Lachha chat खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये हमने आलू लिए हैं, कच्चे आलू हैं, इसका छिलका हमने हटा लिया है और हमने एक ग्रेट करने वाला लिया है। तो अब इसको हम आलूओं को ग्रेट करेंगे। तो ध्यान रखें, ग्रेट आप थोड़ा बड़े साइज से ही करें। तो ये देखिए, सारे आलूओं को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। आप इसके टुकड़े देख सकते हैं, काफी लंबे और मोटे हैं। तो ऐसे ही टुकड़े हमें चाहिए, बारीक वाले से आप बिल्कुल भी इसको ग्रेट नहीं करें, वरना बिल्कुल भी आपकी जो टिक्की है वो अच्छी नहीं बनेगी। अब इसको हम साफ पानी से दो से तीन बार धुलेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा जो स्टार्च होता है वो निकल जाए। और ये जो चाट है ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप बना के इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। बस इसका जो ग्रेट करने वाला है उसका थोड़ा बड़े साइज का रखिएगा। ये देखिए, हमने इसको अच्छे से धुल लिया है और इसको अच्छे से छान भी लिया है। और इधर हमारा पानी भी बॉयल हो रहा है। अब इसमें डालते हैं हम आधा चम्मच नमक और उसके बाद हम ये ग्रेट किए हुए आलू को डालेंगे। तो हमने आलू को बॉयल नहीं किया था, कच्चे आलूओं को हमने ग्रेट किया है। अब इसको हम हल्का सा बॉयल करेंगे। सिर्फ हमें इसे फिफ्टी परसेंट ही कुक करना होगा, ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल मैश हो जाएंगे। तो फिर ये जो आलू लच्छी टिक्की होती है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो बस इसे फिफ्टी परसेंट ही हम कुक करेंगे। तो ये देखिए, इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। तो जब इसमें एक बॉयल आ जाए तो आप गैस का फ्लेम तुरंत ऑफ कर दें, बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। उसके बाद हम इसे एक कॉटन के कपड़े पे निकाल लेते हैं ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। इस, इसमें बिल्कुल भी थोड़ा सा भी पानी नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो आप इसको जो है पंखे के नीचे भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसे एक कॉटन के कपड़े पे निकाल रहे हैं। हल्का सा इसे डैप करें ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो इस कपड़े में सोख ले। तो आप देख सकते हैं आलू में बिल्कुल भी पानी नहीं है, ये आप देख सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे अरारोट। आप चाहें तो आप कॉर्नफ्लोर का भी यूज कर सकते हो, लेकिन हमने अरारोट लिया है। तो अरारोट इसमें बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है, सिर्फ इसे बाइंडिंग करने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने जो है अरारोट का यूज़ किया है। आप कॉर्नफ्लोर का भी यूज़ कर सकते हो। बस इसे हल्का सा मिक्स कर लेना है। तो थोड़ा सा हम इसमें और ऐड कर देते हैं, बस बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है। अगर आप बहुत ज़्यादा अरारोट का यूज़ करेंगे तो बिल्कुल भी आपकी जो टिक्की का टेस्ट है वो अच्छा नहीं आएगा। तो इसे मिक्स कर लिया है हमने। तो चलिए अब इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो गया, बहुत ज़्यादा भी हमने इसमें यूज़ नहीं किया है अरारोट। और इधर हमने एक तवा लिया है। अब इसमें डालते हैं हम ऑयल। तो ये हम सरसों का तेल लिए हैं। आप जो भी ऑयल का यूज़ करते हो, रिफाइंड ऑयल है, जो भी ऑयल आप खाते हो, आप उसका यूज़ कर सकते हो। लेकिन सरसों के तेल में ये टिक्की बहुत ही अच्छी लगती है, तो आप इसको एक बार सरसों के तेल में बना के ट्राई कर सकते हो। तो ये देखिए, इसको हाथ में लें, आप चाहें तो आप स्पून की सहायता से भी बना सकते हो। इसे हाथ में लें और बस हल्का हल्का सा इसे गोल करें, फिर प्रेस कर दें। हमें इसका कोई शेप नहीं देना है, बस हल्का सा ये राउंड राउंड होना चाहिए।
क्योंकि ये आलू है तो और लच्छा है तो आप इसका जो साइज़ है वो आप एकदम परफेक्ट नहीं बना पाओगे। तो ये देखिए, इसे बस हल्का सा प्रेस करते हुए तवे पे हमें रख देना है और गैस का फ्लेम हमने मीडियम किया है। अब इसे जो है गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करना है और दोनों साइड हम इसे पलट के इसी तरह फ्राई कर लेंगे। तो इसे हमें डीप फ्राई नहीं करना है। ये हम तवे पे इसको फ्राई कर रहे हैं, इसको डीप फ्राई बिल्कुल ना करिएगा, क्योंकि शादी में जो जो टिक्की मिलती है वो ऐसी ही रहती है, उसको डीप फ्राई नहीं किया जाता है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो दोनों साइड पलटते हुए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। आप इसका कलर देख सकते हैं, इसका कलर भी चेंज हो रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है, बहुत ही कुरकुरी रहती है ये टिक्की। तो अगर आप मेरे Channel पे न्यू हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और सब्सक्राइब Channel को ज़रूर कर लीजिएगा अगर मेरे Channel पे आप न्यू हो तो। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं एक पेपर पे और इसी तरह सारे टिक्कियों को हम जो है फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरह हम जो है और जो हमने आलू बचे हुए हैं उसको भी देखिए, इसको हम स्पून की सहायता से बना रहे हैं। अगर आपसे हाथ से नहीं बनता है तो आप बस हल्का सा चम्मच में लें और इसे ऐसे रख के प्रेस कर दें। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, तो आपको जो भी तरीका अच्छा लगा हो आप उस तरीके से इसको बना सकते हैं। ये देखिए हमारी टिक्की बहुत ही क्रिस्पी बनी है, बहुत ही कुरकुरी लगती है ये और खाने में तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो एक बार आप इस तरह की बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि बॉयल टिक्की जो हम लोग बनाते हैं वो तो बहुत ईजी होता है, इसमें थोड़ा सा मेहनत लगता है लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो ये देखिए सारी टिक्की हमारे अच्छे से जो है फ्राई हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। और इसका कलर भी जो है गोल्डन ब्राउन हो चुका है। बहुत ज़्यादा हमें इसको ब्राउन भी नहीं करना है कि बिल्कुल काला हो जाए, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम जो है निकालते हैं एक प्लेट में। तो ये देखिए हाथ से हल्का सा इसको रब करें, मतलब प्रेस करें हाथ से, बहुत ज़्यादा नहीं करना है कि एकदम टूट जाए। अब उसके बाद अब इसमें हम डालते हैं दही। तो दही में हमने थोड़ा सा शुगर पाउडर यूज़ किया है। तो ये देखिए हमने दही डाला। अब इसमें डालते हैं हम धनिया की ग्रीन चटनी, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो धनिया की चटनी बनाना तो बहुत ही आसान है। अब इसमें डालते हैं हम ये सफ़ेद नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और ये चाट मसाला, चाट मसाला इसमें ज़रूर ही डालना है। भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल कुटी हुई मिर्च है ये, आप चाहें तो आप इसमें हरी मिर्च भी थोड़ी सी डाल सकते हैं। और ये हमने ग्रेट किया हुआ गाजर डाला है, तो गाजर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बिल्कुल जैसे शादी में मिलती है ना टिक्की वाली चाट, मतलब आलू टिक्की चाट, वैसा ही इसका टेस्ट आता है। तो ये देखिए हमारी टिक्की जो है बनके बिल्कुल रेडी है, आलू लच्छा टिक्की। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और Channel को सब्सक्राइब जरूर करें।